हेलो दोस्तों, मैं हूं इंग्लिश वाला रियान सर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल OXFORD GALLERY। इस वीडियो में हम आपके लिए बिहार बोर्ड के बच्चों के लिए class twelfth book rainbow second section poetry अर्थात काव्य खंड से एक महत्वपूर्ण अध्याय that means first chapter Sweetest Love I Do Not Goe लेके आया हूँ। Sweetest Love I Do Not Goe जिसका मतलब होता है मेरी प्रियतमा मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाता हूँ। इस कविता की रचना इंग्लैंड के महान कवि Jonh Donne ने किया है। तो आइए सबसे पहले हम इस वीडियो का उद्देश्य बताते हैं। इस वीडियो को बनाने के पीछे मेरा उद्देश्य है कि जो प्लस टू में भी बिहार बोर्ड के बच्चे हैं और अंग्रेजी परीक्षा में उन्हें इस चैप्टर से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न, ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जा सकते हैं और जो भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं मैं उस पर चर्चा करूंगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि इस चैप्टर से जो भी इंपॉर्टेंट Main points है वह आपको पूरी तरह से समझ में आए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले स्टार्ट में हम आपको Jonh Donne के बारे में बताते हैं। तो सबसे पहले पोएट का इंट्रोडक्शन लेते हैं। Jonh Donne का जन्म हुआ है born in 1572 and dead in 1631। Jonh Donne का जो जन्म हुआ है वो 1572 में और उनकी मृत्यु 1631 ईस्वी में है। नेक्स्ट पॉइंट Jonh Donne के बारे में है, he was the pioneer of new kinds of lyrical and satirical verse called metaphysical. Jonh Donne जो है मेटाफिजिकल पोएट के रूप में जाने जाते हैं। एक्चुअली में लिरिकल का मतलब होता है गेय, जिसे गाया जा सकता हो, और स्टेरिकल का मतलब होता है व्यंग, अर्थात उसकी कविताओं को गाया जा सकता था और उसमें एक व्यंग छिपा होता था, एक कमेंट छिपा होता था। वर्स मतलब होता है गाथा और मेटाफिजिकल का मतलब होता है आत्मविषयक। इसी कारण से Jonh Donne को मेटाफिजिकल पोएट के रूप में जाने जा के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है Jonh Donne के बारे में। Don Jonh Donne was well known for song and sonnet. Jonh Donne जो है सॉन्ग और सोनेट के लिए जाने जाते हैं। सॉन्ग मतलब होता है गीत, सोनेट मतलब होता है गाथा। स्टरीज एंड इलिजीज, स्टरीज का मतलब होता है व्यंग और इलिजीज का मतलब होता है शोक गीत। शोक, व्यंग और शोक गीत के लिए जानते हैं, जाने जाते हैं। एंड सेरमन, सेरमन मतलब होता है उपदेश और उपदेश के लिए जाने जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है Donne studied law and theology. Donne ने लॉ और थियोलॉजी मतलब होता है धर्मशास्त्र और लॉ मतलब होता है कानून और धर्मशास्त्र का अध्ययन किया था। तो ये मुख्य पॉइंट थे Jonh Donne के बारे में। अब हम इस कविता के बारे में बताते हैं, अबाउट this poem. तो इस कविता को बताने से पहले मैं संक्षिप्त में इस चैप्टर का, इस अध्याय का सारांश बताना चाहता हूँ। ये जो चैप्टर है Sweetest Love I Do Not Goe, ये पांच स्टेंजा का है।
इस कविता में भाव है कवि को जो है ब्रिटेन के हैं और उसको वहाँ की सरकार ने देश छोड़ने का आदेश दिया है। ऐसी स्थिति में वह देश छोड़कर अपनी यात्रा कॉन्टिनेंटल ट्रिप पर जर्मनी जा रहे हैं और ऐसी परिस्थिति में उसे अपने परिवार से बिछड़ना पड़ रहा है। तो अपने परिवार में उसे अपनी पत्नी से बिछड़ना पड़ रहा है और उसकी पत्नी रो रही है, जाने के लिए मना कर रही है। तो ऐसी स्थिति में कम कवि जो है उसे समझाने का प्रयास कर रहे हैं और कहते, समझाते हुए कहते हैं कि मैं तुम्हें वापस आके मिलूंगा और उन्हें कहता है मैं तुमसे उबा नहीं हूँ। कवि विभिन्न प्रकार के एग्जाम्पल देते हैं, सूर्य से तुलना करते हैं, संसार के बारे में बताते हैं और सबसे अंत में कहते हैं कि जो भी सच्चे प्रेम करने वाले होते हैं उनका बिछड़ना कभी नहीं होता। उनका बिछड़ना उसी प्रकार का होता है जैसे रात में सोने के बाद इंसान बिछड़ता है और सुबह वापस मिल जाता है। तो ये कविता का मुख्य बातें थी जो मैंने संक्षिप्त में आपको बताया। अब हम इस कविता के जो पॉइंट्स हैं उसको डिस्कस करेंगे। फर्स्ट पॉइंट है Sweetest Love I Do Not Goe एक लिरिक है, एक गीत है। यह पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यदि प्रश्न बनता है तो यह बनता है। दूसरा है Sweetest Love I Do Not Goe एक लव पोयम है, चूंकि वह अपनी पत्नी को प्रेमिका के रूप में प्रस्तुत कर रहा है इस कविता में, इसलिए इस कविता को लव पोयम भी कहा गया है। थर्ड पॉइंट है इस कविता का, poet is parting with his beloved. इस कविता में पार्टिंग मतलब होता है बिछड़ना, कवि अपनी पत्नी रूपी प्रेमिका से बिछड़ रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है the poet addresses his wife. कवि बिछड़ रहा है तो वह उसे जाने से रोक रही है, तो वह समझा रहा है, तो समझाना को ही यहाँ पे लिखा गया एड्रेसेज, एड्रेस्ड his wife, कवि अपनी पत्नी को एड्रेस्ड कर रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है the poet addresses his wife when he was going to Germany for a continental trip. तो वह कब समझा रहा है? जब कवि जर्मनी जा रहा है, कॉन्टिनेंटल ट्रिप पे जा रहा है। फिर से समझिएगा, वह जर्मनी जा रहा है और कॉन्टिनेंटल ट्रिप यानी महादेशीय यात्रा पे जा रहा है, उसी वक्त कवि अपनी पत्नी रूपी प्रेमिका को समझा रहा है, एड्रेस्ड कर रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है his leaving his wife behind, अर्थात कवि जो जा रहा है जर्मनी तो पीछे में अपनी पत्नी को छोड़कर जा रहा है। Next point, the poet wants to stop his journey for the pleasure of his wife. कवि अपनी पत्नी की खुशी के लिए इस, इस यात्रा को रोक देना चाहता है, लेकिन वह मजबूर है क्योंकि सरकार का आदेश आया है, उसे देश छोड़ना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट है is not tired with his beloved. इस कविता के प्रथम अंतरा में ही कवि कहता है कि मेरी प्रियतमा, मैं तुमसे दूर नहीं जा रहा हूँ, ना ही मैं तुमसे थका हूँ, ना ही मैं तुमसे उबा हूँ। तो वही यहाँ कह रहा है he is not tired with his beloved, वह तुमसे, मैं तुमसे उबा नहीं हूँ, थका नहीं हूँ। The poet feels that man is hopeless. आगे जब हम थर्ड स्टेंजा में जाते हैं तो कवि कहता है how feeble is man's power, अर्थात मनुष्य कितना कमजोर है, आशाहीन है।
नेक्स्ट है the poet compares himself with sun and says that says he is better than the sun. कवि खुद की तुलना सूर्य से करता है और कहता है कि सूर्य के आने और जाने का कोई कारण नहीं है, बट मैं वापस लौट कर आऊँगा, और कैसे आऊँगा तो सूर्य से भी तेज गति से वापस लौट के आऊँगा। तो कवि स्वयं की तुलना सूर्य से करता है और खुद को बेटर बताता है सूर्य की तुलना में। नेक्स्ट पॉइंट है the poet present himself first person singular number in this poem. इस कविता में कवि ने स्वयं को फर्स्ट पर्सन सिंगुलर नंबर के रूप में प्रेजेंट किया है। जैसा कि कविता का नाम है sweetest love I do not go, तो I, who is I here, he here is poet Jonh Donne. I के स्थान पर कवि खुद जॉन डन है और आई क्या है, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर नंबर है, तो कवि स्वयं को यहाँ पर फर्स्ट पर्सन सिंगुलर नंबर के रूप में प्रेजेंट कर रहे हैं। इस कविता में डाई शब्द का प्रयोग हुआ है, डी वाई ई डाई, और प्रेजेंट टाइम में इस डाई को डी आई डाई लिखा जाता है। यह भी एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो सकता है। This poem may be compare with Shakespeare's the marriage of true mind, यानी कि इस कविता की तुलना शेक्सपियर की the marriage of true mind से की जा सकती है। तो फर्स्ट ईयर में यानी एलेवेंथ के बच्चों को यह चैप्टर हम लोग पढ़ाते हैं the marriage of true mind, जो कि शेक्सपियर की एक बहुत ही खूबसूरत लव पोयम है। जिस प्रकार की ये जॉन डन की sweetest love I do not go एक लव पोयम है, तो दोनों को एक दूसरे से कंपेयर किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है Donne says death is certain. इस कविता में कवि कहता है कि मौत निश्चित है। प्रथम स्टेंजा में ही कवि कहता है कि एक दिन मरना है और मरने के बाद मुझे तुमसे बिछड़ना है, तो मैं इस बिछड़न का दुख अभी ही बिछड़ कर प्राप्त करना चाहता हूं ताकि मरने के बाद मुझे इसका अनुभव ना हो सके। इसलिए कवि जो कहता है कि डेथ इज सर्टेन, और आगे कहता है, आगे कहता है he wants to accept death gladly, इसी वजह से वह मौत को खुशी खुशी हंसते हुए स्वीकार करना चाहता है। लास्ट पॉइंट है इस चैप्टर से, Donne feels that man's power is big. कवि कहता है कि how feeble is man's power that if good fortune fall can not add another hour nor a lost hour recall. अर्थात मनुष्य की शक्ति कितनी कमजोर है, कितनी वीक है कि अपने जीवन में एक क्षण भी नहीं जोड़ सकता और ना ही बीते हुए समय को वापस बुला सकता है। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट्स थे इस चैप्टर से जिस पर मैंने डिस्कस किया। उम्मीद है कि अभी तक आप वीडियो के साथ बने हुए होंगे और इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यानपूर्वक सुना और देखा होगा। और अब आपसे उम्मीद करता हूं कि इस चैप्टर से जो भी रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं आप बुक जाएं और ओपन करें और सबको सॉल्व करने का प्रयास करें। उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में किसी दूसरे चैप्टर को लेके आएंगे, तब के लिए आप, तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूं। धन्यवाद।